Good morning all of you, welcome to my new lecture of engineering drawing. आज हम लोग 2019 मई में आए हुए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। हर एक क्वेश्चन के बाद आपको 2 से 3 सेकंड का टाइम दिया जाएगा, जिसमें आपको राइट आंसर सेलेक्ट करके कमेंट में कमेंट करना है। वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं न्यू lecture डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है hatching work is done by pencil. Hatching work जो है वो पेंसिल, कौन से पेंसिल से होता है ये पूछना चाह रहा है। तो कमेंट में राइट आंसर कमेंट कीजिए। हार्ड होगा या सॉफ्ट होगा या मटेरियल या मीडियम होगा या ऑल ऑफ एबव होगा। तो जब भी हम लोग हैचिंग वर्क करते हैं तो आपको पता है हैचिंग वर्क करने के लिए हम लोग कंटिन्यूअस थिन लाइन यूज़ करते हैं। आपको पता है हमेशा हम लोग कंटिन्यूअस थिन लाइन का यूज़ करते हैं। तो कंटिन्यूअस थिन लाइन हम लोग हमेशा लाइट पेंसिल से ड्रॉ करते हैं। लाइट पेंसिल मतलब वो हार्ड होता है। जब भी लाइट पेंसिल होता है तो वो हार्ड होता है। हार्ड पेंसिल स्टार्ट होता है आपको टू एच से, two H, three H, four H, जैसे जैसे नंबर बढ़ते जाएगा वो और हार्डर होते जाता है। तो टू एच से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हैचिंग के लिए हम लोग जनरली टू एच ही यूज़ करते हैं। तो टू एच यहाँ पर हार्ड पेंसिल के अंदर आता है, तो हार्ड पेंसिल यहाँ पर राइट आंसर होगा option number A hard. Soft की बात करें तो सॉफ्ट पेंसिल जैसे जैसे बी में बढ़ते जाता है, बी सबसे स्टार्टिंग होता है, टू बी और सॉफ्ट हुआ, थ्री बी और सॉफ्ट हुआ, उसी तरह से फोर बी और सॉफ्ट हुआ और फाइव बी और सॉफ्ट होते जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हार्ड होगा, क्योंकि हम लोग हैचिंग वर्क जो करते हैं वो कंटिन्यूअस थिन लाइन से करते हैं। तो कंटिन्यूअस थिन लाइन के लिए हमें हमेशा हम लोग टू एच या थ्री एच पेंसिल का यूज़ करते हैं, तो इसलिए यहाँ पर hard pencil right answer option number A होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है which one is full scale, कौन सा इसमें फुल स्केल है वो आपको बताना है। ग्राफिक्स में आपने स्केल पढ़ा होगा, वहाँ पर हम लोग आर एफ फैक्टर ये सब निकालते हैं वहाँ पर, तो आपको फुल स्केल का आइडिया होगा। फुल स्केल कब होता है? जब भी कोई सॉलिड का गिवन डायमेंशन जो है, अगर हम उसी डायमेंशन में उस सॉलिड को बनाते हैं, ड्रॉ करते हैं, तो वो होता है फुल स्केल। तो फुल स्केल यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि अगर 50 डायमीटर किसी सर्कल का दिया हुआ है और हमने 50 का ही ड्रॉ किया, तो यहाँ पर रेशियो आप निकालोगे, 50 का ही हमने ड्रॉ किया तो रेशियो निकालोगे तो 50 50 क्या हो जाएगा, वन इस टू वन, मतलब हमने सेम स्केल जो दिया हुआ था उसी को हमने यूज़ किया, तो इसी को हम लोग बोलते हैं full scale. Option number B यहाँ पर राइट आंसर होगा। थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। In isometric projection dimensions lines are parallel to. Isometric projection में जो डायमेंशंस लाइन होते हैं वो किसके पैरेलल होते हैं वो आपको बताना है। तो डायमेंशन लाइन जो होता है वो हमेशा, जब भी मैं आइसोमेट्रिक पढ़ा रहा था आपको तो बार बार बोलता था कि हम लोग जब भी डायमेंशनिंग करते हैं तो वो हम लोग आइसोमेट्रिक एक्सिस के पैरेलल ही करते हैं। जब भी हम लोग डायमेंशनिंग करते हैं तो आपको बता, आपको याद होगा जब हम लोग कोई भी मान लीजिए ये हम लोग रोम्बस ही बनाते थे तो हम लोग क्या करते थे, जो आइसोमेट्रिक एक्सिस के पैरेलल होता है, जैसे ये आइसोमेट्रिक एक्सिस के पैरेलल है तो डायमेंशनिंग इसका करते थे, ये भी पैरेलल है तो इसका करते थे। जो साइड आइसोमेट्रिक एक्सिस के पैरेलल नहीं होता है वहाँ पर हम लोग डायमेंशनिंग नहीं करते हैं। तो यहाँ पर right answer option number B हो जाएगा, isometric axis. Isometric projection dimension lines are parallel to isometric axis.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 4, compare to actual diameter isometric diameter of sphere is. Compare to actual diameter, actual diameter के कंपेरिजन में आइसोमेट्रिक डायमीटर क्या होता है? लास्ट जब मैं lecture अपलोड किया था ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का तो उसमें भी ये क्वेश्चन आया हुआ है, 2018 में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो स्फीयर का जो डायमीटर होता है, जब भी हम लोग आइसोमेट्रिक व्यू या आइसोमेट्रिक पोजीशन बनाते हैं तो वो सेम डायमीटर का बनाते हैं जिस डायमीटर का, जिस डायमीटर में स्फीयर होता है। जो, जो भी आइसोमेट्रिक, जो भी स्फीयर का डायमीटर होता है हम लोग उसी डायमीटर में स्फीयर को ड्रॉ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आप कोई भी स्फीयर होता है वो क्या होता है, राउंड होता है। तो किसी भी व्यू में देखेंगे तो हमें सर्कल दिखने वाला है, उसका डायमीटर जो जिस शेप में स्फीयर का डायमीटर बना हुआ है, जैसा भी स्फीयर का डायमीटर, जो भी स्फीयर का डायमीटर है 50 है, तो हम टॉप से भी देखेंगे तो वो हमें 50 ही दिखने वाला है, साइड से भी देखेंगे तो वो हमें 50 का ही दिखने वाला है, क्योंकि वो सब तरफ से राउंड है, सब तरफ से एक ही जैसा है, वो हमें अलग-अलग शेप में नहीं दिखेगा, हर एक तरफ से हमें सेम ही दिखने वाला है। यहाँ पर जब भी आइसोमेट्रिक व्यू बनाए या आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाए तो वहाँ पर स्फीयर का डायमीटर सेम रह जाता है। अदर केस में क्या होता है, जब भी हम आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाते हैं तो डायमेंशन रिड्यूस होता था, आपको ध्यान में होगा, लेकिन स्फीयर के केस में हमेशा डायमेंशन सेम हो जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। यही स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं और नंबर इसी में Examination में उनका कट भी होता है। तो इसका right answer option number C था, इक्वल होता है। क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं। The angle between isometric axis is, isometric axis के बीच में क्या एंगल होता है? काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, आइसोमेट्रिक का सबसे बेसिक क्वेश्चन है। तो जब भी एक्सिस हम लोग ड्रॉ करते हैं तो उसका बीच का एंगल आपको पता होगा कितना होता है, यहाँ पर 120 डिग्री होता है, सब तरफ 120 120, जो भी आइसोमेट्रिक एक्सिस होता है सब में 120 120 120 डिग्री होता है। इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देख लेते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है an isometric projection is pictorial drawing of. कोई भी आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन जो होता है वो पिक्टोरियल ड्राइंग होता है, मतलब कितने व्यू का वो पिक्टोरियल ड्राइंग होता है ये पूछना चाह रहा है। तो आप लोग राइट आंसर कमेंट कीजिए। तो आपको पता है जब भी आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाते हैं तो कैसा दिखता है वो, आपको ऐसा दिखेगा। तो यहाँ पर आप देखोगे इस साइड से फ्रंट व्यू हो रहा है, इस, इस साइड से अगर आप देखोगे तो साइड व्यू हो जाएगा, इस साइड से आप देखोगे तो टॉप व्यू हो जाएगा। तो टोटल आपको यहाँ पर 3 व्यू है, 3 व्यू को हम एक ही पिक्टोरियल ड्राइंग बना रहे हैं, उसका एक ही हम ड्राइंग बना रहे हैं, एक ही व्यू में उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर पूछ रहा है पिक्टोरियल ड्राइंग ऑफ, मतलब कितने व्यू का वो पिक्टोरियल ड्राइंग होता है। तो आपको नज़र आ रहा है 1 व्यू, 2 व्यू और 3 व्यू। 3 व्यू का वो पिक्टोरियल ड्राइंग होता है। तो यहाँ पर right answer option number A हो जाएगा, 3 व्यू। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। The sectional views are used to visualize the details of object. तो सेक्शनल व्यूज होता है वो हम लोग यूज करते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट के डिटेल्स को विजुअलाइज करने के लिए। तो वहाँ पर बताना है कि इंटरनल डिटेल को विजुअल, इंटरनल डिटेल को हम लोग विजुअलाइज करने के लिए करते हैं कि एक्सटर्नल को करते हैं, ये आपको वहाँ पर बताना है। राइट आंसर इंटरनल होगा कि एक्सटर्नल होगा, कि साइड पोर्शन को हम लोग देखने के लिए करते हैं कि अपर पोर्शन को देखने के लिए करते हैं, ये आपको बताना है।
जब भी सेक्शन ऑफ सॉलिड मैं पढ़ा रहा था तो वहाँ पर आपको बताया था सेक्शन का हम लोग क्यों यूज़ करते हैं। तो जब भी सेक्शन हम लोग यूज़ करते हैं, कोई भी सॉलिड होता है तो उसके इंटरनल स्ट्रक्चर को अंदर में क्या-क्या उसमें पार्ट्स है, कहाँ पर होल किए गए हैं, कहाँ पर थ्रेडेड, थ्रेडेड पोर्शन है, उसको देखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सेक्शन, सेक्शनल व्यू देखते हैं। वहाँ पर सेक्शन करते हैं, कट करते हैं। कट करने के बाद वहाँ पर हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर कहाँ पर होल दिया गया है, कहाँ पर क्या है, वो हम लोग वहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर option number A right answer हो जाएगा। इंटरनल डिटेल को हम लोग पढ़ने के लिए, इंटरनल डिटेल को देखने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। The sectional plane is represented by its on H P and V P. जो सेक्शनल प्लेन होता है वो represented by its on H P and V P. यहाँ पर दोनों के बारे में पूछा है, एच पी और वी पी दोनों पर कैसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। इसका राइट आंसर आपको लास्ट में बताया था, लास्ट lecture जब मैं अपलोड किया था तो सेम क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ पर भी, 2018 में भी आया हुआ था वो सेम क्वेश्चन। इसका राइट आंसर आपने कमेंट किया होगा, इसका right answer option number C हो जाएगा, ट्रेसेस। यहाँ पर आप ट्रेसेस रख कर देख लो। सेक्शन प्लेन जो होता है represented by its traces on H P and V P, मतलब एच पी और वी पी पर हम उसके ट्रेसेस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर right answer option number C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। The projection obtained on H P of cut object is called sectional. जो प्रोजेक्शन हम लोग एच पी पर शो करते हैं उसको क्या बोलते हैं, कौन सा सेक्शनल बोलते हैं, सेक्शनल प्लान बोलेंगे या सेक्शनल एलिवेशन बोलेंगे, सेक्शनल साइड व्यू बोलेंगे। इसका राइट आंसर आपको कमेंट करना है। कोई भी प्रोजेक्शन होता है, अगर कोई सॉलिड कट किया है और उसका एचपी पर जो हम लोग ड्रॉ करते हैं तो एचपी पर हमें कब नज़र आता है, एचपी मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन, हॉरिजॉन्टल प्लेन पर हमें कब नज़र आता है, जब भी टॉप से हम देखते हैं तो टॉप, टॉप से देखेंगे तो कोई सॉलिड है कट किया गया तो उसका हैचिंग हमें दिखने वाला है। तो टॉप से हम जब देखने, देखेंगे तो हमें क्या नज़र आने वाला है, तो सेक्शनल टॉप व्यू नज़र आएगा। तो टॉप व्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, टॉप व्यू को हम लोग प्लान बोलते हैं। तो प्लान यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जब हम लोग एचपी पर कोई भी सॉलिड का सेक्शनल व्यू बनाते हैं तो वो हॉरिजॉन्टल प्लेन है। हॉरिजॉन्टल प्लेन पे मतलब जब टॉप से देखेंगे तभी हमें नज़र आने वाला है, टॉप व्यू से देखेंगे तो टॉप व्यू को हम लोग ये भी बोलते हैं, प्लान भी बोलते हैं और फ्रंट व्यू को एलिवेशन बोलते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर प्लान होगा, option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिए। To represent a solid in orthographic projection at least views are necessary. To represent a solid in orthographic projection at least, मतलब किसी भी ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए, सॉलिड का ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए मिनिमम कितने number of views require हो, रिक्वायर्ड होते हैं वो आपको यहाँ पर बताना है। एक ये क्वेश्चन मैं लास्ट एक दो lecture में जब फ्री हैंड स्केच पढ़ा रहा था तो उसमें भी इंक्लूड किया था, तो आपको अगर याद होगा, आपने देखा होगा वो lecture तो आपको याद होगा। तो यहाँ पर right answer option number C होता है, मतलब मिनिमम हम लोग टू व्यूज़ अगर बना दें तो किसी भी हम सॉलिड का डिटेल हम वहाँ पर दे सकते हैं। तो मिनिमम टू व्यू, या तो फ्रंट व्यू और टॉप व्यू बना लें या फिर साइड व्यू और फ्रंट व्यू बना दें, दोनों में से कोई भी दो व्यू हम अगर बना देंगे तो किसी भी सॉलिड का हम हाइट को, विड्थ को, और उसका लेंथ को रिप्रेजेंट कर पाते हैं। मतलब दो व्यू से हम डिफाइन कर पाते हैं कि ये सॉलिड कैसा दिख रहा है, क्योंकि अगर सिलेंडर है तो फ्रंट में रेक्टेंगल दिख रहा है तो फ्रंट व्यू से तो हमें काम नहीं हो पाएगा, लेकिन अगर टॉप व्यू भी उसका हम बता दें तो हम समझ में आ जाता है कि वो सर्कल नीचे में टॉप में दिख रहा है, इसका मतलब वो सिलेंडर होगा। और अगर सर्कल दिख रहा है तो फ्रंट में रेक्टेंगल दिख रहा है तो इसका मतलब वो सिलेंडर होगा, और अगर सर्कल टॉप में दिख रहा है और फ्रंट में ट्रायंगल दिख रहा है इसका मतलब वो कोन हो जाता है। तो इसी तरह से मिनिमम टू व्यू अगर हम रिप्रेजेंट कर पाएँ तो वहाँ पर हम ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन उसका हम दिखा पाते हैं, उसका उस ऑब्जेक्ट के बारे में डिटेल हम बता पाएंगे। Right answer option number C था यहाँ। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। The solid which is bounded by is called polyhedral. कोई सॉलिड है जिसको हम लोग बाउंड करते हैं, किससे बाउंड करते हैं? प्लेन सरफेस से करेंगे कि लाइन से करेंगे कि सॉलिड से करेंगे कि नन ऑफ दीज करेंगे? इसका राइट आंसर आप कमेंट कीजिए। कोई भी सॉलिड है तो सॉलिड कैसे बनता है? नंबर ऑफ प्लेन्स अगर हम उसमें ऐड कर दें हर एक तरफ से, जैसे हमें कोई स्क्वायर प्रिज्म बनाना है तो स्क्वायर प्रिज्म बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, स्क्वायर प्रिज्म बनाने के लिए अगर हम लोग रेक्टेंगुलर फेसेस को बना दें, एक आगे से रेक्टेंगुलर फेस लगा दें, एक साइड से रेक्टेंगुलर फेस लगा दें, और एक इस साइड से रेक्टेंगुलर फेस लगा दें, और एक इस साइड से रेक्टेंगुलर फेस लगा दें, और नीचे से इसको क्लोज कर दें, तो ये हमारा एक सॉलिड बन गया। यहाँ पर देखो एक आगे से लगाया, एक इस साइड से, एक इस साइड से, एक इस साइड से, टोटल फोर रेक्टेंगुलर सर्फेसेस हमने प्लेन लगाया, सर्फेसेस लगाया, तो हमारा प्रिज्म कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पर राइट आंसर आपको समझ में आ गया होगा। अगर हम लोग प्लेन ऐड कर दें तो प्लेन से हमारा कोई भी सॉलिड कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं। फ्रस्टम इज ऑब्टेन्ड बाय, कोई भी फ्रस्टम कैसे ऑब्टेन्ड होता है, किससे ऑब्टेन्ड होता है? प्रिज्म से होगा कि पिरामिड से होगा कि बोथ ए एंड बी से होगा कि none of this, none of above होगा। राइट आंसर आपको कमेंट करना है। फ्रस्टम कहाँ से ऑब्टेन्ड होता है? आपको पढ़ाया था जब हम लोग सेक्शन आई थिंक पढ़ रहे थे या डेवलपमेंट पढ़ रहे थे, तो वहाँ पर आपको बताया था कि पिरामिड है या कोन है। पिरामिड या कोन को अगर हम लोग एक सेक्शन प्लेन से कट कर रहे हैं और वो सेक्शन प्लेन हॉरिजॉन्टल है या पैरेलल टू ग्राउंड है या एचपी है, तो वहाँ पर जो हमें नीचे का लोअर बॉडी मिलता है उसी को हम लोग फ्रस्टम बोलते हैं। तो फ्रस्टम हमेशा पिरामिड और कोन के केस में ऑब्टेन्ड होता है और सेक्शन प्लेन वहाँ पर पैरेलल होना चाहिए, तब हम लोग को मिलेगा। तो यहाँ पर right answer option number B हो जाएगा। पिरामिड के केस में हम लोग फ्रस्टम गेन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। हेक्सागोनल प्रिज्म हैज़ एजेस, कोई हेक्सागोनल प्रिज्म है उसके पास कितने एजेस होते हैं ये हमें बताना है। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आप काउंट कर लो। ऊपर में एक हेक्सागोन होता है, एक नीचे में हेक्सागोन होता है, दो हेक्सागोन हो गया। तो ऊपर वाले बेस के पास कितने एजेस होंगे? टोटल यहाँ पर सिक्स एजेस ऊपर में हो गए और लोअर बेस के पास भी सिक्स एजेस होंगे, तो लोअर बेस के पास भी सिक्स एजेस, तो सिक्स सिक्स, और यहाँ पर वर्टिकल वर्टिकल एजेस होते हैं तो टोटल सिक्स यहाँ पर हो गए, तो टोटल सिक्स इधर हो गए, तो six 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 total eighteen edges यहाँ पर हो गए। हेक्सागोनल प्रिज्म के पास टोटल एटीन एजेस होते हैं। उसी तरह से पेंटागोनल प्रिज्म भी पूछ सकता है, तो वहाँ पर फिफ्टीन हो जाएगा। जैसे जैसे आप वहाँ पे काउंट कर लोगे जो भी प्रिज्म बोलेगा, ऐसा नहीं कि एक ही मैं बताया हूँ तो एक ही आपको समझना है।
क्वेश्चन नंबर 14 देख लेते हैं। Development of surfaces are done by length. कोई भी डेवलपमेंट सरफेस का हमें डेवलपमेंट करना है वो लेंथ से डेवलप होता है। कौन सा लेंथ से डेवलप होता है? ट्रू लेंथ से होता है कि प्रोजेक्टेड लेंथ से होता है कि आइसोमेट्रिक लेंथ से होता है कि नन ऑफ these से होता है? इसका राइट आंसर आपको कमेंट करना है। बहुत बार ये क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया है, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। किसी भी सरफेस का डेवलपमेंट हम लोग करते हैं तो वो हमेशा ट्रू लेंथ से ही करते हैं, तो यहाँ पर राइट आंसर ट्रू लेंथ हो जाएगा, option number A right answer होगा। क्वेश्चन नंबर 15 देख लेते हैं। Development of cone is done by method बोल रहा है, मतलब किस मेथड से हम लोग कोन का डेवलपमेंट करते हैं ये पूछना चाह रहा है। तो आपको पता है किस मेथड से करते हैं, राइट आंसर आप कमेंट कीजिए। तो कोन का और पिरामिड का डेवलपमेंट आपको पता होगा। कोन और पिरामिड के केस में हम लोग हमेशा डेवलपमेंट करते हैं वो रेडियल लाइन मेथड यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर रेडियल लाइन मेथड इसका राइट आंसर होगा, option number B right answer होगा। कोन एंड पिरामिड के केस में रेडियल लाइन मेथड यूज़ करते हैं, option number B right answer होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं next question. In which method of projection all projectors are parallel to each other and perpendicular to plane of the projection. Projection का कौन सा मेथड है जहाँ पर ऑल प्रोजेक्टर, जो भी प्रोजेक्टर्स है वो पैरेलल टू ईच अदर आपस में पैरेलल है and perpendicular to plane of projection है और प्लेन के प्रोजेक्शन के परपेंडिकुलर है। आपको काफ़ी बार ये क्वेश्चन मैंने कराया है वीडियो lecture में लास्ट में, इसका राइट आंसर आप कमेंट कीजिए। आपको पता होगा हमेशा ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्टर में, प्रोजेक्शन में जो होता है वो जो प्रोजेक्टर्स होते हैं वो आपस में पैरेलल भी होते हैं और जो लास्ट में प्लेन होता है उसके परपेंडिकुलर भी होते हैं। प्रोजेक्शन जो प्लेन होता है, प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन होता है उसके परपेंडिकुलर भी होता है। तो यहाँ पर right answer option number C हो जाएगा, right answer orthographic projectors projections. Question number 17 देख लेते हैं। As per B S I the largest size of sheet is denoted by. As per B S I the largest size of sheet is denoted by, मतलब सीट का लार्जेस्ट साइज जो होता है वो क्या होता है ये हमें बताना है। आपको काफ़ी और बता दिया है ये क्वेश्चन, मैंने बोर्ड के बारे में बताया था, यहाँ पर शीट के बारे में आया हुआ है कि शीट का जो होता है लार्जेस्ट साइज वो क्या होता है। तो आपको बताया था जब भी नंबर स्मॉलेस्ट हो तो साइज जो होता है वो लार्जेस्ट होता है। और शीट को रिप्रेजेंट करने के लिए हमेशा हम लोग ए टर्म यूज़ करते हैं, ए लेटर यूज़ करते हैं। तो ए यहाँ पर कौन कौन से में है, ए और बी में है, और सी और डी में तो बी भी है, तो ये दोनों तो ऑलरेडी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि बी का यूज़ हम लोग बोर्ड के लिए करते हैं, ड्राइंग बोर्ड के लिए करते हैं। तो बोर्ड में हम लोग जो होता है वो बी का यूज़ करते हैं, बी या डी का यूज़ करते हैं, और शीट के लिए हम लोग ए का यूज़ करते हैं। तो सी और डी ऑप्शन तो गलत हो गया। अब देख लेते हैं ए और बी में कौन बड़ा है। तो जब भी साइज़ जो नंबर होता है यहाँ पर छोटा होता है तो वो साइज़ जो होता है वो बड़ा होता है। जैसे जैसे यहाँ पर नंबर बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे साइज़ छोटा होता जाता है। मतलब यहाँ इस इन चारों में ए थ्री जो है सबसे छोटा है और ए नॉट जो है, ए ज़ीरो जो है वो सबसे बड़ा है। यहाँ पर option number B right answer हो जाएगा, ए नॉट जो होगा राइट आंसर होगा। सबसे बड़ा लार्जेस्ट पूछ रहा है तो ए नॉट जो होगा राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 18 देख लेते हैं। Auxiliary front view is drawn on an, जो ऑक्सिलरी फ्रंट व्यू होता है वो कहाँ ड्रॉन होता है ये यहाँ पर पूछ रहा है। ऑक्सिलरी वर्टिकल प्लेन में होगा कि ऑक्सिलरी इंक्लाइंड प्लेन में होगा कि बोथ ए एंड बी में होगा कि ऑल ऑफ एबव में होगा, इसका राइट आंसर आपको कमेंट करना है। तो ऑक्सिलरी फ्रंट व्यू कहाँ पर होता है आपको पता होगा। फ्रंट व्यू हमेशा कहाँ पर बनता है, हमेशा आपको वर्टिकल प्लेन पे ही बनता है। तो यहाँ पर auxiliary vertical plane right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो फ्रंट व्यू होता है वो हमेशा वर्टिकल प्लेन में ही बनता है। सामने से देखेंगे तो किस प्लेन में बनेगा, वर्टिकल प्लेन में ही बनने वाला है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ऑक्सिलरी वर्टिकल प्लेन। 19 देख लेते हैं। Which is oblique are the conic section, कौन सा इसमें से कोनिक सेक्शन है वो आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन ग्राफिक्स से पूछा गया है। ग्राफिक्स में आपने कोनिक सेक्शन पढ़ा होगा। कोनिक सेक्शन एक चैप्टर है जहाँ पर हम लोग इलिप्स ये सब ड्रॉ करते हैं, पैराबोला ड्रॉ करते हैं। तो कौन सा कोनिक सेक्शन है वो आपको बताना है। तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, कोनिक सेक्शन आपको पता होगा अगर ग्राफिक्स आपने सही से पढ़ा होगा तो। राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। यहाँ पर जो भी है सब कोनिक सेक्शन है, सर्कल ड्रॉ होता है, पैराबोला ड्रॉ होता है। किसी भी कोन को हम अगर हॉरिजॉन्टली कट करते हैं तो वहाँ पर सर्कल ड्रॉ होता है। इसी तरह से आपको पैराबोला मिलेगा, हाइपरबोला मिलेगा। अलग अलग सेक्शन प्लेन कट करेंगे तो हम लोग अलग अलग मिलता है। ऐसे हम लोग कट करते हैं तो इलिप्स मिल जाता है। इस तरह से हम यहाँ पर जो भी यहाँ पर टर्म है तीनों यहाँ पर जो है वो कोनिक सेक्शन का ही पार्ट है। यहाँ पर all of above right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। All vertical lines of a right and regular triangular pyramid are, जो भी वर्टिकल लाइंस है कोई भी right and regular triangular pyramid का, तो वो जो होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, राइट एंगल ट्रायंगल को रिप्रेजेंट करता है कि आइसोसेलेस ट्रायंगल को रिप्रेजेंट कर, करता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल को करता है कि रेक्टेंगल को करता है। यहाँ पर तो पिरामिड है तो पिरामिड में तो रेक्टेंगल होगा नहीं, तो ये तो रॉन्ग हो गया। इक्विलेटरल ट्रायंगल तो होगा नहीं क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल तो वो टेट्राहेड्रॉन में होता है, तो वो भी रॉन्ग हो जाएगा। राइट एंगल ट्रायंगल भी नहीं होगा क्योंकि वहाँ पर 90 डिग्री एंगल तो बनता नहीं है। तो यहाँ पर राइट आंसर आइसोसेलेस ट्रायंगल ही होगा क्योंकि नीचे का बेस का साइज़ अलग होता है और ऊपर का जो ये दोनों साइड होता है ये दोनों इक्वल होता है और ये अलग होता है, ये, ये अलग होता है और ये दोनों इक्वल होता है। तो इसलिए ये जब जो भी किसी भी ट्रायंगल का दो साइड इक्वल होता है तो उसको हम लोग आइसोसेलेस ट्रायंगल बोलते हैं। तो यहाँ पर option number B right answer हो जाएगा। ये स्ट्रक्चर का ला-, लास्ट क्वेश्चन था। तो आप लोग खुद से देखकर डिसाइड कर लो कि 20 आउट ऑफ आपने कितना सॉल्व किया। अगर 17 या 17 से एबव आपका स्कोर है तो काफ़ी अच्छा स्कोर है। आप 85% तक अगर स्कोर कर पा रहे हैं खुद से तो काफ़ी अच्छा आपका स्कोर है, और अगर उससे एबव कर पा रहे हैं तो और भी अच्छी बात है, और 20 आउट ऑफ 20 कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो ये हमारा इस lecture का ला-, लास्ट क्वेश्चन था। यहीं पे वीडियो को स्टॉप करते हैं। वीडियो को देखने के लिए thank you so much. Video को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। जिनको भी क्वेश्चन में कुछ डाउट है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और फेसबुक पे भी पेज है Engineers Aadhar के नाम पर, वहाँ पर भी आप Facebook page को लाइक करके जो भी मैं वीडियो lecture अपलोड करता हूँ वहाँ पर भी उसका लिंक प्रोवाइड किया जाता है। या फिर आप टेलीग्राम ऐप पे डाउनलोड कर, टेलीग्राम ऐप आप कर सकते हैं डाउनलोड, और वहाँ पर डाउनलोड करके Engineersaadhar ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया हुआ रहता है। Thank you so much.